Hello friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबाएँ ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और वीडियो के नीचे लाइक के बटन को ज़रूर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
दूध में आप बस ये एक चीज़ मिलाकर पी लीजिए, आपके सारे प्रॉब्लम का सलूशन हो जाएगा। आपको इससे को पीने से जोड़ों का दर्द होता है, बुढ़ापा जल्दी आता है, कैल्शियम की कमी होती है, आँखों की में मोतियाबिंद की प्रॉब्लम होती है और तो इन सब चीज़ों में ये सौंफ वाला दूध बहुत फ़ायदा करता है। इसको पीने से जो है हमें बहुत सारी प्रॉब्लम की सलूशन मिलता है। तो इसमें हमें कैसे बनाना है, कैसे हम इसको बना के पिएँगे और कब पीना है और कितना पीना है, वो सब मैं इस वीडियो में बताऊंगी।
सौंफ वाले दूध से पीने से क्या-क्या फ़ायदा होता है वो रेसिपी के बाद में डिटेल में बताऊंगी कि कौन-कौन सी बीमारियों में ये वाला दूध फ़ायदा करता है।
दूध का सेवन तो लगभग सभी लोग करते हैं, लेकिन उसको अगर हमें उसके अंदर एक चम्मच या दो चम्मच जैसी क्वांटिटी हो उस हिसाब से आप सौंफ ऐड करके उसको अच्छे से पका के और अगर आप उस milk को यूज करते हैं तब आपको बहुत सारी बीमारियों में फ़ायदा होगा। तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे बनाया मैंने। मैंने लिया है सौंफ। सौंफ आप एक गिलास के लिए एक स्पून ले सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमें milk लेना है, milk को बॉईल करना है। milk अच्छे से जब बॉईल हो जाए तो उसके अंदर हमें सौंफ को ऐड कर देना है। उसके बाद आ, आ, मैंने यहाँ पे सौंफ ऐड कर दिया है और उसके बाद हमें इसे पाँच से सात मिनट तक बॉईल करना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाए। सौंफ डालने के बाद इसका कलर थोड़ा चेंज होगा, थोड़ा लाइट ग्रीन सा होगा और इसके अंदर अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। अगर आप इसके अंदर इस तरह से पीते हैं तो भी चलेगा, नहीं तो आप इसके अंदर अगर मिश्री हो तो मिश्री भी पी सकते हैं। यहाँ पे आप शुगर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डायबिटीज़ पेशेंट के लिए आप बना रहे हैं तो शुगर को अवॉइड करें, उसकी जगह आप मिश्री को लें तो ज़्यादा अच्छा है, या फिर आप हनी भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि हनी नुकसान नहीं करता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो सौंफ वाला milk है वो बहुत अच्छे से बॉयल होके कलर भी चेंज हो गया है और रेडी हो गया है। फिर इसके बाद हम इसको छान लेंगे एक कप में। तो इस तरह से हमने छान दिया है और फिर इसके बाद इसको हम पिएंगे। तो ये सौंफ वाला milk हमारे सेहत के लिए, हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आप इस milk को बनाइए और पिए और बताइएगा कि आपको कैसा लगा। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि इस milk को पीने से क्या-क्या फ़ायदा होता है और जो कि हमारे बॉडी में कितने सारे चेंज लाता है। तो चलिए अब मैं इसको बताती हूँ। जो सौंफ होता है, सौंफ में बहुत अधिक कैल्शियम पाया जाता है और सौंफ की जो तासीर होती है वो बहुत ठंडी होती है और ये जो है जो भी हमारे जोड़ों के दर्द हैं, हाथ पैर कहीं भी दर्द है, उसमें भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट करता है। ये हमारे जो वेट है, वेट को भी लॉस करता है। अगर हम इसको रात में सोते समय पीते हैं तो फिर ये हमारे वेट को भी लॉस करता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल तत्व भी पाए जाते हैं। सौंफ वाला दूध पीने से फेस पे भी चमक आती है और हमारे जो फेस है वो ग्लो करता है, स्किन को ब्राइट करता है। और जो सौंफ वाला दूध है वो हमारे आइज़ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। इससे जो मोतियाबिंद की प्रॉब्लम होती है उसको भी दूर करता है। सौंफ वाला दूध पीने से जो है बॉडी डिटॉक्स होती है, कोलेस्ट्रॉल लेवल सही रहता है, यूरिन इन्फेक्शन नहीं होता है, बीपी कंट्रोल होता है, जो खून की कमी होती है वो भी दूर होती है। तो इससे हमें बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। तो इस वाले milk को हमें कब पीना है वो मैं बताती हूँ। सौंफ वाले दूध को हमें रात में सोते समय पीना है, खाना खाने के दो घंटे बाद पीना है, सोने से एक घंटे पहले पीना है। तो इस तरह से आप ये health tips अपना के अपने हेल्थ को अच्छा कर सकते हैं और इसमें कोई ज़्यादा पैसा भी खर्च नहीं होने वाला है। आप बहुत इजी तरीके से और इस सौंफ वाले milk को पी के अपनी रोज़मर्रा की परेशानियों को दूर कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स फैमिली में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thanks for watching, bye bye, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।